पिछले पांच दिनों से 30,000 के पार आ रहे कोरोना के मामले के बाद मंगलवार को राहत की खबर आई है भारत में पिछले 24 घंटे में COVID-19 के 26,115 मामले सामने आए हैं जो सोमवार की तुलना में कम है सोमवार को 30,000 से ज्यादा मामले रिपोर्ट हुए थे इसी के साथ एक्टिव केसिस का आंकड़ा भी तेजी से घटा है कुल संक्रमित मरीजों की संख्या की बात करें तो ये 3,35,45,35 पहुच गई है जबकि एक्टिव मरीजों की संख्या अब 3,9,575 है देश में कुल मृतकों की संख्या की बात करें तो ये 4,45,385 हो गई है और अब तक कुल स्वस्त मरीजों की संख्या 3,27,49,574 हो गई है बीते 24 घंटे में कोरोना से 252 मरीजों की मौत हुई है देश में अब तक कुल 4,45,385 लोग इस वाइरस के चलते जान कवा चुके हैं कोरोना संक्रमर के मामलों में सबसे अधिक प्रभावित राज्यों में से केरल से भी राहत की खवर आई है बीते 24 घंटे में कोरोना वाइरस के 15,692 नए मामले सामने आये जबकि संक्रमर से प्रदेश में 92 लोगों की मौत हो गई इसके साथ ही प्रदेश में संक्रमितों की कुल संख्या 45,24,185 जबकि मरने वालों की संख्या 23,683 हो गई है कोरोना एक्टिव केसेस के मामले में दुनिया भारत अब आठवे स्थान पर है कुल संक्रमितों की संख्या के मामले में भारत दूसरे इस्थान पर है जबकि अमेरिका ब्राजील के बाद सबसे ज्यादा मौत भारत में हुई है अब बात वैक्सिनेशन की भारत में कॉरोना के खिलाप वैक्सिनेशन अभियान लगातार जारी है स्वास्त मंत्राले ने बताया कि देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वाइरस वैक्सीन की 96,46,778 डोज लगाई गई जिसके बाद कुल वैक्सिनेशन का आकड़ा 81,85,13,827 हो गया है